हेलो दोस्तों, टुडे टॉपिक, आज का अपना टॉपिक है load duty of scaffold. Scaffold का लोड ड्यूटी हम कैसे पता करेंगे कि इस scaffold पे कितना लोड हम दे सकते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। और bay length of scaffold, scaffold का बे लेंथ क्या होता है उसके बारे में। बे लेंथ आपको पता रहेगा, फिर आपको पता होगा कि इसका लोड ड्यूटी क्या है, इस scaffold पे हम कितने मटेरियल डाल सकते हैं और कितना इस पर हम लोड दे सकते हैं। तो ये वीडियो आप पूरा देखेंगे, बहुत अच्छे से आपको लोड ड्यूटी के बारे में, scaffolding के लोड ड्यूटी के बारे में समझ में आएगा। फर्स्ट में हम बे लेंथ की बात करते हैं, scaffold का बे लेंथ क्या होता है। scaffold का बे लेंथ एक स्टैंडर्ड से दूसरे स्टैंडर्ड की जो ये दूरी है इसको हम बे लेंथ बोलते हैं। ये स्टैंडर्ड से दूसरे स्टैंडर्ड को जो दूरी है इसको हम बे लेंथ बोलते हैं। यहाँ से यहाँ से ये जो दूरी है यहाँ, ये हम इसको बे लेंथ बोलते हैं। तो बे लेंथ आपको एकदम अच्छे से समझ में आना चाहिए। और बे लेंथ की दूरी कितनी है, ये स्टैंडर्ड से ये स्टैंडर्ड, ये दूरी, इसको हम बे लेंथ बोलते हैं। बे लेंथ का डिस्टेंस कितने मीटर का डिस्टेंस है, इसको हम बे लेंथ का डिस्टेंस बोलते हैं। अभी हम देखेंगे load duty of scaffold. Scaffold का लोड ड्यूटी किस हिसाब से होता है, कैसे हम पहचानते हैं कि इस किस लोड का scaffolding है। Three duty of scaffold, scaffold का तीन ड्यूटी होता है लोड के हिसाब से। फर्स्ट में हम देख रहे हैं लोड ड्यूटी का कॉलम है, सेकेंड में हम देख रहे हैं maximum safe load in KG, maximum safe load in KG कितना हो सकता है, maximum bay length width in metre, वही बे लेंथ का कितना डिस्टेंस है, कितने मीटर का बे लेंथ है, उस पर डिपेंड करता है। लोड ड्यूटी सबसे पहले हम लाइट देखते हैं, सबसे कम वाला 75 केजी एक होता है, एक डेढ़ सौ के जी, वन फिफ्टी के जी होता है। तो पहला बे लेंथ क्या होता है, 2.7 मीटर। एक बे लेंथ से दूसरी बे लेंथ की जो डिस्टेंस 2.7 मीटर होगा तो उसका 75 होगा। ये होगा क्लैंप वाले scaffolding का। और ये 2.5 मीटर जो है ये कपलिंग वाला, जो construction में हम इस्तेमाल करते हैं, कपलिंग का scaffolding होता है ना, उसका 2.5 मीटर रहेगा तो 75 केजी उसका वेट कैपेसिटी रहेगा। और दूसरा वन, वन फिफ्टी डेढ़ सौ के जी तो 2.2 मीटर रहेगा क्लैंप वाले scaffolding का बे लेंथ, और 2 मीटर रहेगा कपलिंग scaffolding का। और मीडियम ड्यूटी की हम बात कर रहे हैं, मीडियम ड्यूटी तो 225 केजी रहेगा 1.8 मीटर पे क्लैंप वाले का, और कपलिंग scaffolding का 1.5 मीटर रहेगा। हेवी स्पेशल का रहेगा 300 केजी 1.4 मीटर पे क्लैंप scaffold का, 1.25 मीटर पे कपलिंग scaffold का 300 केजी कैपेसिटी रहेगा। 450 केजी, 450 केजी क्लैंप वाले scaffolding का 1 मीटर पे 450 केजी रहेगा हेवी स्पेशल ड्यूटी का scaffold, और 1 मीटर पे रहेगा इसका फोर फिफ्टी, इसका भी वन मीटर पे कपलिंग वाले का। और स्पेशल ड्यूटी एक आता है छः सौ के जी, छः सौ के जी का zero point eight metre bay length होता है। और construction वाले में, कपलिंग वाले में नॉट एप्लीकेबल, इसका कोई 600 केजी वाला इसका फुल नहीं होता, 600 केजी वेट कैपेसिटी वाला। तो ये लोड ड्यूटी लाइट, मीडियम और हेवी तीनों ये बे लेंथ पे डिपेंड करता है। ये बे लेंथ है 2.7 मीटर, 2 मीटर, 1.8 मीटर, 1.4 मीटर, 1 मीटर, इतना बे लेंथ रहेगा उसके हिसाब से ये केजी में उसका कैपेसिटी है 300 के जी, 450 के जी, 600, 150, 75। तो लोड ड्यूटी एकदम अच्छे से समझ में आ गया। लाइट ड्यूटी एक, एक मीडियम ड्यूटी, एक हेवी ड्यूटी, तीन ड्यूटी का scaffolding बनता है स्पेशल काम करने के लिए इंडस्ट्रीज में या construction साइट।